आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी yummy matka kulfi. Matka kulfi कह लो, malai kulfi कह लो या kulfi, कुछ भी कह लो, नाम तो एक ही है, लेकिन टेस्ट में लाजवाब है। आइसक्रीम kulfi खाना हम सभी को बहुत पसंद होता है क्योंकि ये लगती ही इतनी ज़्यादा टेस्टी है और गर्मियों में राहत भी देती है, इसलिए हम इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। चलिए तो आज हम घर के ही सिंपल सामानों से इस matka kulfi को बना करके तैयार करेंगे और ये बिल्कुल मलाईदार बन करके तैयार होगी और बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है, जिससे जब हम इसमें दूध डालेंगे वो कढ़ाई के तले में बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अब यहाँ पर मैंने चार गिलास के करीब दूध ले लिया है। एक गिलास में ढाई सौ एम एल दूध आता है, तो ये हो गया एक के जी दूध। और ये फुल फैट मिल्क है। आपके पास जैसा भी दूध अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं या दूध पर से मलाई हटा करके भी दूध का यूज़ कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, जब ये दूध हल्का गुनगुना हो जाएगा तब आप इसमें से आधा कटोरी दूध, लगभग डेढ़ सौ एम एल के करीब दूध को अलग निकाल करके रख लें। अब इसमें हम मीठा ऐड करेंगे। तो मीठे के लिए मैंने यहाँ पर पाँच बड़े चम्मच के करीब चीनी ली है। अगर आप चीनी खाना पसंद ना करते हों तो आप यहाँ पर गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। अब दूध को अच्छे तरीके से चला देंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ना दो ब्रेड ले ली हैं और इनके स्लाइसेस को हम अलग कर लेंगे। जो किनारे हैं बिल्कुल उनको अलग कर लेंगे, हमें इसका केवल वाइट पार्ट का यूज़ करना है। अब इस ब्रेड को हम दूध में ऐड करेंगे, जिससे क्या होगा, दूध बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और इसमें एक मलाईदार टेक्सचर आ जाएगा। जैसा मार्केट की matka kulfi खाते हैं बिल्कुल वही वाला फ्लेवर आएगा। और ऐसा नहीं है, अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि दूध में ब्रेड को डालने से इसका टेक्सचर या स्वाद आएगा, बिल्कुल आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा कि इस matka kulfi में हमने ब्रेड का यूज़ किया और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी yummy बन करके ये matka kulfi तैयार होगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर दो ब्रेड ली है, मतलब एक किलो दूध में दो ब्रेड काफ़ी हैं। अगर आप एक के जी दूध का यूज़ कर रहे हैं तो आप उसमें दो ही ब्रेड यूज़ करें, ज़्यादा का यूज़ ना करें। अब ब्रेड को हम छोटे छोटे टुकड़े में करके दूध में डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिला देंगे। और इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच इलायची पाउडर भी ऐड किया है, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब क्या करेंगे, जो हमने अलग कटोरी में दूध लिया था उसमें दो बड़े चम्मच के करीब मैंने मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है और उसको भी अच्छे तरीके से मिला लेंगे। मिल्क पाउडर डालने से कुछ नहीं होगा, बस दूध है ना बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाएगा और थोड़ा सा स्वाद आ जाएगा। अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं या फिर इसकी जगह कस्टर्ड पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, इससे भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई में दूध को मिला दिया है। अब इसे हम अच्छे तरीके से चला देंगे। इसे हम जब तक चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें एक अच्छा सा उबाल ना आ जाए। और इसे उबालने में, मतलब इसमें बॉईल आने में ना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, पाँच मिनट में ही ये दूध एकदम बढ़िया तरीके से गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए दूध में उबाल आ चुका है। अब यहाँ पर हम करते हैं आगे की तैयारी। अब क्या करेंगे, आप कोई भी एक पैन ले लें और उसमें चार बड़े चम्मच के करीब चीनी ऐड कर दें। अब गैस की फ्लेम को आप लो ही रखें, इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड ना करें क्योंकि चीनी को हमें कैरेमलाइज़ करना है, जिससे बहुत ही बढ़िया कलर आ जाता है। और जब इसे आप चलाते रहेंगे तो ये चीनी बिल्कुल मेल्ट हो जाएगी। और फिर आप इसे कढ़ाई वाले दूध में मिला दें और अच्छे तरीके से चला दें। अभी तो आपको ये थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे आप इसे चलाएंगे और ये जो कैरेमलाइज वाली चीनी है मिक्स हो जाएगी, इसका कलर बिल्कुल kulfi वाले कलर जैसा आ जाएगा, एकदम बिल्कुल चेंज हो जाएगा। ये देखिए चेंज हो चुका है ना कलर, और कितना बढ़िया लग रहा है, जैसे मार्केट वाली kulfi होती है ना, बिल्कुल वही वाला कलर आ चुका है। अब ये दूध बहुत ही अच्छे तरीके से गाढ़ा हो चुका है, तो आप क्या करेंगे, अब गैस को ऑफ कर दें और इसको अच्छे तरीके से चला लें और इसमें एक बड़ा चम्मच के करीब जायफल का पाउडर ऐड कर दें। इससे क्या है, kulfi का जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए तब आप इसे मोल्ड में जमा लें। तो मेरे पास आइसक्रीम वाले मोल्ड नहीं है, तो मैंने यहाँ पर ये जो कॉफ़ी मंगाते हैं इनका यूज़ किया है। और इसको आप भर दें अपने इच्छा के अनुसार, जैसा आपको पसंद हो उस तरीके से भर करके, और इसे आप जमने के लिए फ्रिज में ऐड रख दें। तो अगर इस पर बर्फ़ ना जमे इसलिए आप क्या करें, जो एल्युमिनियम फॉइल आती है ना, इसको लगा देंगे तो इस पर ना बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं जमेगी। फिर आप इसे फ्रीजर में सेट करने के लिए रख दें और चार से पाँच घंटे में आइसक्रीम बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो जाती है। या फिर आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं और इससे भी बहुत ही बढ़िया तरीके से आइसक्रीम जम जाएगी अगर आप ओवरनाइट के लिए रख देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने आइसक्रीम को बाहर निकाल लिया है फ्रीजर में से और ये कितनी बढ़िया तरीके से सेट हो चुकी हैं। अब आप इसे चम्मच की सहायता से भी खा सकते हैं या फिर जिस तरीके से मैं चाकू से कट लगा करके आइसक्रीम स्टिक को इंसर्ट कर रही हूँ, इस तरीके से भी आप इसको निकाल करके एंजॉय कर सकते हैं। और ये जो हम डिस्पोजल कप जो होते हैं इसमें से आइसक्रीम बहुत ही आसानी से निकल जाती है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती है। अब क्या करेंगे, इसी तरीके से हम सारी कुल्फ़ियों को निकाल करके एक अलग प्लेट में रख लेंगे और ये बहुत ही आराम से निकल जाएगा। इस तरीके से अगर आप एक बार kulfi बनाएंगे तो आपके घर में ये जो matka kulfi है सभी को खूब पसंद आने वाली है और ये बजट फ्रेंडली भी है, मतलब ज़्यादा खर्चा भी नहीं होता, बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाती है। चलिए तो ये देखिए दूसरा जो हमने आइसक्रीम जमाया था इसको ना मैंने पानी में रखा है क्योंकि निकलने में थोड़ी सी दिक्कत कर रही थी। और ये देखिए इस तरीके से हमने निकाला है तो बहुत ही आसानी से निकल गई है। और ये देखिए आप, मैं आपको ये दिखाना चाह रही हूँ कितनी ज़्यादा ये मलाईदार बन करके तैयार हुई है, मतलब इसमें ना बिल्कुल भी बर्फ़ नहीं जमी है, बिल्कुल मलाईदार बन करके तैयार हुई है। अब इस matka kulfi को डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं, जिसमें मैंने पिस्ता और बादाम को बारीक बारीक चॉप कर लिया है और इसको राउंड राउंड घुमाते हुए सारी kulfi पर लगा लिया है। इससे देखने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगी और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपका मन हो तो आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं वरना स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए हमारी ये जो matka kulfi है बिल्कुल बढ़िया तरीके से बन करके तैयार हो चुकी है। आपको recipe कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you.